दोस्तों बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका plumber specialist चैनल में। दोस्तों आज की इस video में मैं आपको toilet flush valve के बारे में जानकारी दूंगा दोस्तों। तो यहाँ पे ये जो मैं आपको दिखा रहा हूँ ये दोस्तों Metropole push valve है। तो यहाँ पे दोस्तों Metropole push valve या फिर कंसील flush tank और फ्लैश कॉक, ये तीनों दोस्तों ज़्यादातर toilet flush valve के लिए यूज होता है। तो इस तीनों का बेनिफिट मैं आपको बताऊंगा और इसका प्राइस भी बताऊंगा और आपके घर के लिए कौन सा सही रहेगा ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पे सबसे पहले ये आप देख सकते हो दोस्तों ये फ्लैश कॉक है DCI का और ये जो है दोस्तों सेरामिक फ्लैश कॉक है। और फ्लैश कॉक में दोस्तों हाफ टर्न और फुल टर्न दोनों में मिल जाएगा। खास करके अभी दोस्तों डिजिटल में जो चल रहा है वो सेरामिक फ्लैश कॉक है। तो यहाँ पे फ्लैश कॉक का जो आपको बेनिफिट है दोस्तों, फ्लैश कॉक अगर आप अपने बाथरूम के लिए लो बजट में जाना चाहते हैं तो दोस्तों फ्लैश कॉक आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। तो फ्लैश कॉक का जो प्राइस है आपको दोस्तों 800 600 से लेकर शुरू होता है और आपको अच्छा क्वालिटी का आपको डेढ़ हज़ार से दो हज़ार के अंदर, मतलब 600 से शुरू होता है। तो काफ़ी सारा कंपनी होता है तो सबका अलग अलग इसका प्राइस होता है। तो आपको डेढ़ हज़ार का रेंज तक अच्छा क्वालिटी का ये फ्लैश कॉक मिल जाएगा। और फ्लैश कॉक में आपको दोस्तों एक इंच का मेन लाइन इसके लिए करना पड़ता है। और यहाँ पे ये जो है फ्लैश कॉक का एक ही फ्लैश कॉक आप जब यूज करते हो दोस्तों तो यूज करने के बाद में इसको आपको बंद करना रहता है, ये ऑटोमेटिक बंद नहीं होता है। इसको जैसे आप फ्लैश करते हो उसके बाद में आपको जितना यूज करने के बाद में दोस्तों आपको इसको बंद करना रहता है। और इसमें क्या है, पानी का प्रेशर आपका जैसा रहेगा टैंक में उसके हिसाब से ये काम करेगा। मतलब पानी का फ्लो अगर ज़्यादा रहेगा तो ज़्यादा प्रेशर में पानी आएगा और कम रहेगा तो कम में प्रेशर में पानी आएगा। तो ये फ्लास्क को के बारे में आपको बताया हूँ, आप देख सकते हो। और इसमें जब इसको यूज करते समय दोस्तों आपको इसको दो ब्रश का एम लगाना पड़ता है और ये केवल एक इंच का साइज में मिलता है दोस्तों ये फ्लास्क कॉक। और मैं आपको दोस्तों flush tank और Metropole push valve के बारे में भी बताने वाला हूँ, तो video में अंत तक जरूर बने रहिए। और इस चैनल में अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और इस टाइप के video सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन भी प्रेस करिएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसका लगाने के बाद में इसको एरो देखकर लगाना रहता है, जिधर साइड में पानी जाता है उसके हिसाब से इसको इंस्टॉल करना, फिट करना रहता है। यहाँ पे ये एरो जो है, एरो को आपको देखकर लगाना ज़रूरी है जब आप लगाते हो इसे। इसके बाद में यहाँ पे मैं आपको इस कंसील flush tank के बारे में आपको जानकारी दे दूँ दोस्तों। कंसील flush tank का जो बजट है दोस्तों, आपको पाँच हज़ार के ऊपर जाना पड़ेगा। और इसमें अगर आप ज़्यादा बजट में का आपका प्लानिंग है बाथरूम में तो आपको flush tank लगाना चाहिए। और इसमें पानी का सेविंग्स काफ़ी ज़्यादा है दोस्तों। इसमें पानी जो है इसका कैपेसिटी है फाइव टू टेन लीटर्स का कैपेसिटी में मिल जाता है ये flush tank. और पानी का प्रेशर अगर स्लो भी आता है फिर भी ये चल जाता है दोस्तों। और इसमें पानी का सेविंग्स काफ़ी होता है क्योंकि इसमें लिमिटेड पानी खर्च होता है दोस्तों। और ये लुकिंग काफ़ी अच्छा लगता है दोस्तों टाइल्स लगने के बाद में। तो उसके बाद मैं आपको यहाँ पे Metropole push Valve के बारे में और भी आपको जानकारी दे देता हूँ और अंत में तीनों का पानी आपको चालू करके बताऊँगा और दिखाऊँगा आपको, और इसका फिनिशिंग का टाइम कैसा लगता है टाइल्स लगने के बाद में वो भी आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों यहाँ पे Metropole push Valve जो होता है, खास करके आप अगर आप हॉस्पिटल, मॉल्स ये सब का आप काम करते हो, स्कूल, जितने भी पब्लिक सेक्टर का आप काम करते हो, तो वहाँ पे आपको दोस्तों Metropole push Valve का यूज करना ज़रूरी है। वहाँ पे आप या तो Metropole push Valve यूज करिए या फिर आप flush tank यूज करिए वहाँ पे। लेकिन आपको फ्लैश कॉक का यूज बिल्कुल भी नहीं करना है। क्यों नहीं करना है मैं आपको बताऊंगा अभी दोस्तों। फ्लैश कॉक जो होता है उसको आपको चालू करने के बाद में बंद करना रहता है। अगर आप वहाँ पे उसको आप बंद नहीं करते हो दोस्तों काफ़ी सारा पानी का आपको नुकसान हो सकता है, पानी बहता ही रहता है। तो इसीलिए आपको वहाँ पे आपको या तो या फिर आपको Metropole push Valve का यूज़ करना है या फिर आपको कंसील flush tank का यूज़ करना है। तो Metropole push Valve क्या है दोस्तों, जैसे आप पुश करते हो उसके बाद में दोस्तों आपको बंद नहीं करना रहता है, ऑटोमेटिक बंद हो जाता है। तो ये ऑटोमेटिक काम करता है ये। और flush tank भी, flush tank का क्या है दोस्तों, एक बार आप पुश करने के बाद में जितना जो है पानी निकल जाता है उसके बाद में उसको पुश करने पर थोड़ा टाइम लगता है, उस पानी भरने के बाद में फिर से आप उसे यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे Metropole push Valve का यही बेनिफिट है। और Metropole push Valve जो आपको तीन हज़ार का रेंज में मिल जाएगा, अच्छा कंपनी का, जैसे प्लम्बर हो या फिर जैक्वार हो, ये सब अच्छा क्वालिटी का आपको मिल जाएगा। और ये जो है Metropole push Valve जो होता है आपको दो साइज में आपको मिलेगा, सवा इंच और डेढ़ इंच का साइज में साइज में आप ये जो है अवेलेबल मिलता है दोस्तों Metropole push valve toilet flush के लिए। तो यहाँ पे मैं आपको अभी अंत में सबका पानी चालू करके बताऊंगा और आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ पे मैं आपको इस video में आपको जानकारी देने की कोशिश कर रहा हूँ कि इसका प्राइस क्या रहेगा और आपको कौन सा लगाना है अपने घर के लिए, तो ये सब के बारे में आपको बता रहा हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इस Metropole push Valve में मैं इसका एम ई बी टी टाइट कर रहा हूँ। तो इसमें भी दोस्तों जो जितना साइज का होता है, जैसे ये सवा इंच का Metropole push Valve है तो इसमें सवा इंच का एम ई बी टी लगा रहा हूँ सी पी वी सी में यहाँ पे।
तो यहाँ पे अब मैं आपको पानी चालू करके बताता हूँ। ये जो है फ्लैश टैंक लगने के बाद में कुछ ऐसा दिखेगा आपको, अच्छा लुकिंग दिखेगा। यहाँ पे जैसे अब मैं पुश करता हूँ, इसमें दो पुश करने वाला सिस्टम होता है, एक दोस्तों फुल फ्लैश और एक हाफ फ्लैश। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये flush tank का सिस्टम। उसके बाद में ये फ्लैश कॉक लगने के बाद में दोस्तों ऐसा दिखेगा आपको टाइल्स लगने के बाद में। तो आप जैसे यूज करते हो दोस्तों उसके बाद में आपको बंद करना रहेगा। ये आप देख सकते हो बंद करने पर ये बंद हो जाता है और पानी का फ्लो का हिसाब से आता है। उसके बाद में ये Metropole push valve, इसको आपको पुश करने के बाद में दोस्तों पानी आता है। तो यहाँ पे दोस्तों ये जिसका क्लिप मैं थोड़ा अलग क्लिप इसमें लगाया हूँ, वो फिनिशिंग का प्लेट का क्लिप नहीं है, रिपेयरिंग का थोड़ा क्लिप था। तो ये जो है ये भी अच्छा दिखता है काफ़ी। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि video अच्छा लगा होगा। video अच्छा तो video को like comment share जरूर करेगा और इस चैनल में अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। मिलते हैं किसी दूसरे video के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, बाय बाय।